Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। Friends, SSC stenographer group C और डी के लिए notification out हुआ है। इसके ऑनलाइन application start भी हो चुके हैं 10 अक्टूबर से और ट्वेल्थ पास कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। ऑल इंडिया से आप आवेदन कर सकते हैं। मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। Last date है 4 नवंबर 2020। मैं आपको notification पर लेकर चलूंगी, वहां पर जो भी इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एंड जो कुछ भी आया है मैं आपको क्लियर करूंगी। अगर आप notification चेक करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, वहां से चेक कीजिएगा या फिर आप ऑफिशियल साइट से भी इसको चेक कर सकते हैं। सो, ये मैं ऑफिशियल notification पर आ गई हूँ। आप यहाँ पर डेट देख सकते हैं। डेट ऑनलाइन application की है दस दस दो हज़ार बीस से चार ग्यारह दो हज़ार बीस तक और यहाँ पर last date and time for making online fee payment है छः ग्यारह दो हज़ार बीस। साथ में यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन जो आपका होगा वो मार्च 2021 में होगा, 29 मार्च 2021 से इकतीस तीन दो हज़ार यानी 31 मार्च 2021 तक। ठीक है, अब यहाँ पर ग्रुप सी और डी के लिए है तो यहाँ आप यहाँ पर देख लीजिए कुछ रिजर्वेशन से रिलेटेड दिया गया है, तो वो आप जरूर एक बार चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ग्रुप डी के लिए जो आवेदन करेंगे बीआरओ के लिए वो ओनली मेल कैंडिडेट रहेंगे। यहाँ पर ये पॉइंट आप देख रहे हैं, इसमें दिया गया है। साथ में जो भी स्टेनोग्राफर ग्रेड डी के लिए वीआरओ में आप प्रेफरेंस देते हैं तो उसमें आपका physical standard, physical efficiency test and medical standard होगा। ठीक है, ये आप जरूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पर नेशनलिटी इंडियन सिटीजन या फिर सब्जेक्ट ऑफ नेपाल या भूटान, सो आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। एज लिमिट रहेगी ग्रुप सी के लिए रहेगी 18 से 30 साल और ग्रुप डी के लिए रहेगी 18 से 27 साल। 1 अगस्त 2020 के बेस पर देखी जाएगी। साथ ही मैं आपको बता दूं यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखा जाएगा, आपकी क्वालिफिकेशन, एज लिमिट, वो आपका 1 अगस्त 2020 तक देखा जाएगा। रिलैक्सेशन दिया जाएगा अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो S C S T candidate के लिए 5 इयर्स, ओबीसी के लिए 3 इयर्स, पीडब्ल्यूडी अनरिजर्व के लिए 10 इयर्स, पीडब्ल्यूडी ओबीसी कैंडिडेट के लिए 13 year, PWD SC ST candidate के लिए 15 इयर्स। एक्स सर्विसमैन के लिए भी यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया गया है। साथ में यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉयज रहेंगे वो अगर करते हैं तो यहाँ पर जो ग्रुप सी के लिए आप यहाँ पर देखिए permissible relaxation in upper age limit for group C post only. ठीक है, सो आप इसको एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा, आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आपको क्या रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया गया है। अब यहाँ पर हम नीचे देख लेते हैं एग्जाम, ये एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो आपका जैसे कि मैंने बताया 1 अगस्त 2020 के बेस पर देखी जाएगी और ट्वेल्थ पास आपका होना जरूरी है। आपने ट्वेल्थ पास कर लिया 1 अगस्त 2020 तक तो आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। ठीक, अब यहाँ पर किस तरह अप्लाई करेंगे तो ऑफिशियल साइट पर जाएंगे, W W dot S S C dot nic dot in पर जाएंगे। यहाँ पर आपको रजिस्टर करना होगा और ऑनलाइन अप्लाई के लिए ऑप्शन मिलेगा, वहाँ से आप अप्लाई कर सकेंगे। साथ में notification में भी डिटेल दी गई है किस तरह से आपका फॉर्म रहेगा वो आप देख लीजिएगा।
एप्लीकेशन फीस हंड्रेड रुपीज़ है, जैसा कि जानते हैं हम, मैं अपनी जो भी एसएससी की वीडियोस अपलोड करती हूँ उसमें आपको बताती हूँ कि जनरल कैटेगरीज के लिए हंड्रेड रुपीज़ रहती है एप्लीकेशन फीस एसएससी एग्जामिनेशंस में। एंड जो अदर कैटेगरीज के स्टूडेंट हैं, कैंडिडेट हैं, उनके लिए एप्लीकेशन फीस माफ़ होती है। ठीक है, एग्जामिनेशन सेंटर ऑल इंडिया में रहेंगे। आप यहाँ पर देखिए एग्जामिनेशन सेंटर एंड उनके कोड दिए गए हैं, तो आप जिस भी जोन में आते हैं, जैसे कि यहाँ पर सेंट्रल जोन का दिया गया है, सभी जोन के दिए गए हैं, तो आप अपने जोन वाइज देख लीजिएगा। मैं यहाँ पर आपको मध्य प्रदेश सब जोन का बताती हूँ। बिलासपुर, दुर्ग, भिलाई, रायपुर, भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर, सतना, सागर, उज्जैन। ठीक है, साथ में यहाँ पर कोड दिए गए हैं जो आपको यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन में फिल करना होगा। एग्जामिनेशन स्कीम देखें तो यहाँ पर जनरल इंटेलिजेंस एंड reasoning से 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के रहेंगे, जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के, इंग्लिश लैंग्वेज में भी 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स रहेंगे। दो घंटे की आपको टाइमिंग दी जाएगी, माइनस मार्किंग भी रहेगी, two point zero point two five marks each wrong answer. ठीक है, सो आपको केयरफुली आंसर यहाँ पर देना होगा। अब यहाँ पर ये डिटेल में दिया गया है सिलेबस, क्या किस तरह के टॉपिक आपको कम, अपने कंप्लीट करने होंगे, तैयारी करनी होगी। सो अगर आप कमेंट करेंगे, ज़्यादा कमेंट आते हैं तो मैं इस पर भी सेपरेट वीडियो बना दूंगी सिलेबस पर। सो friends, अगर आप इसकी इस वैकेंसी के लिए इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सकेगा। Thank you.